दिल्ली से स्टैच्यू ऑफ यूनिटी तक के सफ़र के एपिसोड नौ में सरसों के खेतों में ड्रोन उड़ाते, उदयपुर से अहमदाबाद के खूबसूरत सफ़र में हम Wandering Techies।
Hi everyone, इस टाइम हम हैं ahmedabad में और हम हैं ahmedabad के riverfront park पर। ये साबरमती रिवर बैंक पे आ, बना हुआ है और बहुत ही अच्छा पार्क है। यहाँ पे काफ़ी डिफरेंट चीज़ें हैं करने के लिए, जैसे कि अभी आप देख रहे हैं यहाँ पे एक सनडायल है एंड उसके अलावा यहाँ पे लोटस पॉन्ड है, एम्पी थिएटर है, स्टेपवेल है। काफ़ी सारी दिखाते हैं sabarmati river.
आइए आपको
अभी सुबह के आठ बज रहे हैं तो यहाँ पे धूप नहीं है ज़्यादा, मौसम अच्छा हो रहा है, अच्छा लग रहा है बहुत। और रिवर बहुत ही क्लीन है। यहाँ पर घूमते घूमते मैं आपको बताती हूँ हमने क्या क्या किया। लास्ट हमने आपसे बात की थी जब हम अपने टेंट हाउस में थे आ, उदयपुर में। हमने वहाँ से अर्ली मॉर्निंग चेकआउट किया, हम निकल गए ahmedabad के लिए। हाँ, तो हमें ahmedabad आते हुए बीच में कुछ ख़राब रोड मिली, थोड़ा सा डाइवर्जन लेना पड़ा। डाइवर्जन लेने के बाद जो रोड्स थी कुछ कुछ विलेजेस से होके जा रही थी, कुछ कुछ रोड्स ख़राब थी, बट ओवरऑल हमें टाइम बहुत कम लगा। हम तीन साढ़े तीन घंटे में शायद पहुंच गए थे ahmedabad.
पेड़ों की गुफा से जा रहे हैं। ahmedabad आने से पहले हमने विजिट किया अदलज stepwell.
Hi friends, तो अभी हम आए हैं अदलज की बावली, करेक्ट।
यस, गुजराती में बोलते हैं अदालज दी अदालज नहीं वाव
और इसको अगर इंग्लिश में इसका नाम देखें तो इसका नाम है
दी अदालज स्टेपवेल।
स्टेप वेल। ये अम्बा माता का मंदिर है, उसके पीछे ही है। अभी आपको दिखा दी हमने एंट्रेंस। ऑनलाइन टिकट अगर आप बुक करते हैं तो आपको डिस्काउंट भी मिलता है। बाकी अंदर से कैसा है अभी दिखाते हैं आपको।
अदालज की बावली, आ, वो बहुत ही अच्छी जगह थी। वहाँ का आर्किटेक्चर बहुत अच्छा है। आ, वो स्टेपवेल रानी अम्बावती ने आ, बनाया था। बाकी हम आपके साथ और भी डिटेल शेयर करेंगे, वहाँ की वीडियो शेयर करेंगे। बहुत अच्छा सिस्टम था आ, वेब चेक इन या वेब टिकट परचेजिंग का। आ, वहाँ पे बाहर ही क्यू आर कोड लगा था, हमने क्यू आर कोड को स्कैन करके टिकट्स परचेज कर लिए और वो डिजिटली हमारे मोबाइल फ़ोन पे आ गए। पेपर वेस्ट नहीं हुआ, <laughs> हमें बहुत लाइन में नहीं लगना पड़ा और डिस्काउंट भी मिला। सो, ये सिस्टम मुझे बहुत पसंद आया।
उसके बाद वापस हम आ गए अहमदाबाद के साइड। आते टाइम हमें रास्ते में गिफ्ट सिटी दिखी। सो गिफ्ट सिटी एक सिटी है जो डेवलप की गई है मोस्टली फाइनेंशियल फाइनेंशियल कंपनीज के लिए, और भी वहाँ पे काफ़ी चीज़ें हैं, ऑफिसेज हैं। बहुत अच्छा एक सिटी डेवलप डेवलप की गई है। इसके बारे में भी हम आपसे डिटेल शेयर करेंगे। आप यहाँ से देख सकते हैं रिवर का फ्लो काफ़ी अच्छा है, बहुत साफ पानी है। कुछ कुछ रिवर्स हमने देखी है उनमें तो सीधा फोम बनता रहता है, इतना ज़्यादा गंदा पानी रहता है। बट यहाँ क्लीनलीनेस है, यहाँ पे riverfront park बहुत अच्छा बनाया हुआ है। So it's very Ahmedabad आने के बाद हमने क्या क्या किया हम आपको वो बताते हैं।
Beautiful.
सबसे पहले हम गए khetla aapa tea stall. वो यहाँ का काफ़ी फेमस टी टी स्पॉट है। <clears throat> वहाँ की स्पेशलिटी ये है कि उसमें जो मिल्क यूज़ होता है वो मिल्क बहुत देर तक बॉईल होता रहता है, जिससे वो काफ़ी थिक हो जाता है। हमने वहाँ पर चाय पी, हमने वहाँ पर थेपला भी खाया, दोनों चीज़ बहुत अच्छी थी। khetla aapa tea stall से निकलकर हम puffizza गए। सो, मैं आपको puffizza का कंसेप्ट बताती हूँ कि एक पिज़्ज़ा चेन है, बट वहाँ पर पिज़्ज़ा बेस की जगह वो पिज़्ज़ा पफ यूज़ करते हैं। तो पिज़्ज़ा का जो क्रस्ट रहता है ना, उसकी जगह पफ रहता है। तो बहुत ही डिफरेंट सा कुछ हो जाता है।
और खाने में बहुत अच्छा लगता है। पफ जो है बहुत सॉफ्ट होता है और सॉफ्ट एंड क्रंची बोथ, जैसा पफ पेस्ट्री को होना चाहिए। ओवरऑल बहुत मज़ा आया, कुछ डिफरेंट खाने के लिए मिला। उसके बाद हम जहाँ गए, मैं आपको बताती हूँ, उस जगह का खाना मुझे बहुत पसंद आया। And I say I say Ahmedabad में अब तक हमने जितनी चीज़ें ट्राई की उनमें सबसे बेस्ट।